भारतीय मान्यता के अनुसार वेद सृष्टि क्रम की प्रथम वाणी। श्वेताश्वतर उपनिषद में कहा गया है, यो ब्रह्माणं विदधाति पूर्वम, यो वै वेदांश्च प्रहिणोति तस्मै। वस्तुतः इस पूरे ब्रह्मांड के पीछे चिन्मयी शक्ति है और उस चिन्मयी शक्ति के ही एक अंश हम भी हैं। इसीलिए वेदों का जो महावाक्य है वो है तत्त्वमसि, तुम वही हो, या अहम ब्रह्मास्मि, वो जो चिन्मयी शक्ति है वो ही मैं ही हूँ। और इसीलिए वेदों का जो चरम पुरुषार्थ उपदिष्ट है वो है कि हम अपने उस स्वरूप को पहचानें और उस पहचान के बाद अपने को उसी परतत्व में, उसी चिन्मयी शक्ति में मिला दें। और इसके लिए वेदों ने यज्ञों की प्रमुखता से प्रतिपादन किया। सृष्टि क्रम की इस प्रथम वाणी में ये सारे विचार प्रतिपादित हुए, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि भारतीय संस्कृति का मूल वेद है। अगर हम अपने पाश्चात्य भाइयों के विचारों की ओर दृष्टिपात करें तो उन्होंने यद्यपि ऐतिहासिक दृष्टि अपनाई, लेकिन इस ऐतिहासिक दृष्टि को अपनाते हुए भी उन्होंने हमें यह अवगत कराया कि वेद विश्व का आदि ग्रंथ है, और उसमें भी उन्होंने ऋग्वेद को एक प्रतीक बताया, बनाया और ये कहा कि ऋग्वेद विश्व की पहली पुस्तक है। ऐसी स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि यदि वेद या ऋग्वेद वेद का पहली पुस्तक है, आदिम ग्रंथ है, तो विश्व संस्कृति का उद्गम स्रोत भी वेद हो सकता है या है। इसलिए केवल भारतीय संस्कृति का ही आदर्श ये नहीं माना जाना चाहिए कि वह चिन्मयी शक्ति का एक अंश मैं हूं और मेरा जो अंतिम लक्ष्य है वो उस चिन्मयी शक्ति को पहचानने का और उसमें अपने को मिलाने का है, बल्कि ये विश्व संस्कृति का एक तरह से चरम लक्ष्य है।
अब अगर शाब्दिक विधा से हम शुरू करें तो विश्लेषण करने पर वेद शब्द की निष्पत्ति विद ज्ञान धातु से होती है। अतएव विचारकों ने कहा कि धर्मादि पुरुषार्थ चतुष्टय सिद्धि के उपाय बतलाए जाए, वह वेद है। आचार्य सायण ने वेद के ज्ञानात्मक ऐश्वर्य को ध्यान में रखकर लक्षण किया कि अभिलषित पदार्थ की प्राप्ति और अनिष्ट परिहार के अलौकिक उपाय को जो ग्रंथ बोधित करता है, वह वेद है। एक यहाँ प्रश्न उपस्थित हो सकता है कि अभिलषित पदार्थ को बतलाने की या बोधित कराने की सायणाचार्य ने क्यों मान्यता रखी? क्योंकि अभिलषित पदार्थ जो है वो हमारा परम साध्य नहीं है। लेकिन सायणाचार्य ने ये भी बात हमें बतलाई, या हमारे जो अन्य शास्त्रीय ग्रंथ हैं वो ये भी हमें उपदिष्ट करते हैं कि व्यक्ति की किसी लक्ष्य विशेष में प्रवृत्ति कराना ये प्रथम कर्तव्य है, और उस प्रवृत्ति कराने के लिए हमें उसके जो अभिलषित वस्तुएँ हैं उसकी ओर उसका भी परिपूरण कराना एक साध्य बन जाता है। और फिर उस सोपान से वो आगे बढ़ता है तो ये समझता है कि जब हमारी इस छोटी सी आवश्यकता को इसने पूरा कर दिया तो फिर इसके बाद हमें इसकी ओर और प्रवृत्त होना चाहिए, और प्रवृत्त होना चाहिए, और इस तरह से वो प्रवृत्ति बढ़ती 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 चरम लक्ष्य की ओर पहुँच जाती है या पहुँचा देती है। इसीलिए सायणाचार्य ने इष्ट प्राप्ति और अनिष्ट का परिहार ये दोनों को लेते हुए और फिर ये बताया कि अलौकिक उपाय को जो ग्रंथ बोधित कराता है वो वेद है। यहाँ ये बात ध्यान देने की है कि अलौकिक उपाय इस शब्द से सायणाचार्य ने वेदों के यज्ञ परक दृष्टि को या यज्ञ मूलकता को प्रकाशित किया है, क्योंकि लौकिक उपाय तो हमारे सामने हैं और वो हमारे ही द्वारा प्रसूत हैं, इसलिए हम लौकिक उपाय से तो एक थोड़े से सोपान तक बढ़ पाते हैं और उसके बाद वो सोपान या वो मार्ग बंद हो जाता है। अलौकिक उपाय जो है वो बड़ा अंत तक हमें चरम लक्ष्य तक ले जाता है और इसीलिए यज्ञ जो है वो परम साध्य बन जाता है, और इसीलिए सायणाचार्य ने यज्ञ परक व्याख्यान अपने चारों वेदों का किया।
और आचार्य लोगाक्षी भास्कर जो कि मीमांसक हैं, उन्होंने दार्शनिक दृष्टि रखते हुए अपौरुषेय वाक्य को वेद कहा। इसी तरह आचार्य उदयन ने भी कहा कि जिसका दूसरा मूल कहीं उपलब्ध नहीं है और महाजनों अर्थात आस्तिक लोगों ने वेद के रूप में जिसको मान्यता दी है, उन आनुपूर्वी विशिष्ट वाक्यों को वेद कहते हैं। आपस्तंबादि सूत्रकारों ने वेद का स्वरूपावबोधक लक्षण किया और कहा कि वेद मंत्र और ब्राह्मणात्मक है। यहाँ मैं ये भी उल्लेख करना चाहूँगा कि हमारे इस शताब्दी के महान आचार्य भाष्यकार दयानंद जी ने थोड़ी सी इससे भिन्नता रखते हुए केवल मूल संहितात्मक जो वेद भाग है, उसी को उन्होंने वेद के रूप में मान्यता प्रदान की और ब्राह्मण ग्रंथों को उनकी व्याख्या के रूप में उसे माना। इन सारे लक्षणों की विवेचना करने पर यह तथ्य सामने आता है कि अहिका मुष्मिक फल प्राप्ति के अलौकिक उपाय का निदर्शन करने वाला अपौरुषेय विशिष्टानुपूर्वीक मंत्र ब्राह्मणात्मक शब्द राशि वेद है। वेद के दो भाग हैं, मंत्र और ब्राह्मण। आचार्यों ने सामान्यतया मंत्र और ब्राह्मण रूप से वेदों का विभाजन किया है। आमनाय पुनः मंत्राश्च ब्राह्मणानि। इनमें मंत्रात्मक वैदिक शब्द राशि का मुख्य संकलन संहिता के नाम से प्राचीन काल से व्यवहृत होता आया है और संहितात्मक वैदिक शब्द राशि पर ही पदपाठ, क्रमपाठ एवं अन्य विकृति पाठ होते हैं। सन्निकर्षात्मक जो पाठ है वो संहिता पाठ कहलाता है। मंत्रातिरिक्त जो वेद भाग है वो ब्राह्मण भाग कहलाता है।